कि आप आप लो प्रेंड्स वेलकम टो लियोकवा और लियोकव में आप लोगों का स्वागत है आज हम लोग बात करेंगे अंजल फिस के बारे में तो आज को टॉपिक है हमारा अबाउट दो सेट अप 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 अपने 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 पानी चेंज करना पड़ता है कि अचना पशने लोग बात करेंगे अपने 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 के फिर आखने ही यहिए ऐंड़ के है इखेक है कि कुछिर्ट माय्ने मूव हो कि एक्डा पुर्स आपंंज हेयं जो है मेरा कभी भी blank aquarium में नहीं रहता है मतलग इतने इतना simple aquarium में नहीं रहता है angel fish require some hiding space some space for the play okay और इसे कुछ plant चाहिए तो I will working on that तो first of all बात करेंगे इस setup के बारे में जो मेरा इस angel fish के ऊपर है ठीक है इस यह मेरा 2 foot का tank है 2 foot 1 foot by 1,5 foot का यह मेरा tank है this is a dimension इस tank को setup करने का total process का है वो में आपको बताता हूँ इस tank को मैंने purchase किया purchase करके इसे मैंने clean किया clean करने के बाद this rock is totally free I will just keep this rock from the road side of side of the road okay और इस rock को मैंने test किया जिसका कि मैं अलग video बनांगा कि कौन सा rock exactly हमें aquarium में use करना चाहिए और कौन सा यूज नहीं करना चाहिए उसका एक testing process जिसमें मैं अलग में video बनांगा उसके बारे में बात करता है पहले हम लोग बात करते हैं angel fish के setup उसके care और उसके food के बारे में तो angel fish का setup के लिए मुझे क्या लगा मुझे एक aquarium लगा aquarium के साथ यह aquarium का capacity मेरा 45 to 50 liter पानी का capacity है और इस aquarium में मैंने tap water यूज किया है मतलब जो मेरा normal water होता है मेरे water tank का उस पानी को मैंने use किया है लेकिन उसको use करने का भी एक process है मैंने direct tap से उठा के इसमें नहीं डाला है तो सबसे आसान प्रोसेस किया इस tank को आप पहले खरीद कर लाइए खरीद के लाके इसे clean करके एक से दो दिन इसे छोड़ दीजे और जिस दिन आप tank लाएंगे उस दिन क्या किजे आप किसी भी bucket में या फिर किसी भी बड़े bottle में जो कि 20 लीटर और 20 लीटर का पानी का जो अगर इस tank का मेरा capacity 40 लीटर है तो I have already it means I have already 2 gallon of the 20-20 लीटर मैंने उस gallon में क्या किया मैंने tap water fit किया tap water को fit करने के बाद मैंने क्या किया उसमें कुछ medicines डाले ठीक है अब हम लोग बात करते हों medicine क्या क्या है cleaning के लिए यूज के जाता है मैं इसे actually यह देखिए first medicine it will require 5-10 drop second आपका यह medicine है antifungus it will just require 1-2 drop अभी इसका भी use करने का बहुत तरीका है क्योंकि इस medicine को use करने के लिए बहुत सारा contradiction है market में बहुत लोग बोलेंगे इसे use नहीं करना चाहिए इसे use करना चाहिए but but मुझे लग तो मेरी feces को कोई problem आओ इसके लिए मैं already अपने water में antifungus का दो dose add करके रखोंगा और एक आपका है anti-aids यह general aids के लिए यह मतलब आपका tank में कोई भी extra chlorine हो गया या फिर कोई भी extra fungus वगेरा है तो उसको clean करते है तो process क्या है tank खरीद के लाया जिसनीं tank खरीद के लाया tank को clean क किया है tank को clean करने के बाद दो बोटल 2020 लीटर का उसमें tap water fill किया ठीक है दोनों में मेरा यह जो require medicine है इसे मैंने इसे मैंने capacity के इसा डाला और मैंने दोनों बोटल में pump add किया हूँ ठीक है air pump और उसे दो दिन तक मैंने साइफन किया तो दो दिन उसे साइफन करने के बाद उस water से chlorine और iron यह दोनों आपका remove हो जाएगा ठीक है अभी मैं जिस एरिया में रहता हूँ वहाँ पे तो chlorine तो चलिए मैं remove कर सकता with the help of medicine लेकिन जो iron है वो तुरंत remove नहीं होता it will require at least one or two days तो pumping करने से क्या होता है वो iron जो है वो air में evaporate होके वो उठ जाता है तो इसलिए मुझे यह करना पड़ा अगर मैं same day उस water को use करूंगा तो मेरा यह जो tank है पूरा yellow पड़ जाएगा पूरा yellow इस्ट हो जाएगा इसके जितने भी wall है तो उससे बचने के लिए क्या करना है अगर मुझे आज angel fish का setup करना है तो मैं दो दिन पहले से तैयारी करूंगा ठीक है तो एक एक बार फिर से process repeat करते है process हमारा बहुत ही सिंपल है पहले tank खरीद कर लाना है जिसने tank खरीद कर लाएंगे हम उसके साथ हम लोग क्या करेंगे हम अपना water preserve करेंगे water preserve करके हमारा जूभी medicine उसको add करेंगे और उस उस preserve water में हम लोग pumping स्टार्ट कर देंगे यानि airflow होना चाहि यह बहुत ही बहुत ही अच्छा फिस इसे माना जाता है और इसका maintenance बहुत ही लो है ठीक है हमारा setup जब ready हो जाएगा जो भी हमारा planted अगर करना है तो आपको planted का process में जाना होगा नहीं तो at least आपको कुछ aquarium decoration है वो आपको add करना होगे या कुछ rocks वगरा add करना होगे और then after एक एक घंटा जब आपका tank जो है आपने जो भी filter apply किया है उस filter apply करने के बाद जब आपका एक घंटा आपका जब tank पूरा चलेगा जैसे इस setup में मैंने एक top एक power head यूज किया है तो जब मैं water इसमें add किया ठीक है water add करने के तुरंद बाद मैंने फिस को नहीं छोड़ा first I will add this add the water in a tank start this pump with light और इसमें मैंने एक यह spotlight यूज किया है with the LED यह white LED ठीक है अब एक घंटे के बाद मैं market गया जहां से मुझे फिस खरीना था मैं वहां पर already फिस को book करके रखा था I will just go there and keep the fishes ओके अब फिस को लाने के बाद मैं आदर घंटे से पंदर मिट में temperature को match मतलब जो भी फिस का polythene होगा या plastic होगा उसका rubber मैं उपर से निकालूँगा और उसे मैं इस water में बस डिप करका रखूँगा only for the 50 to 20 minute उसके बाद temperature जब match कर जाएगा तो हम just you the one net okay सारे फिस को उस net पे add करूँगा और मेरे इस tank में डालूँगा तो यह हो गया यह अभी हम इस में मैं कुछ plant add करूँगा और कुछ rocks और कुछ sand use करूँगा ताकि इसका look change हो ठीक है यह इस tank को मैंने just two days पहले ही setup किया है और यह angel fish पहले मेरे discuss के साथ रहता था बट अभी मेरे discuss का जो quantity है वो कुछ जाद होगा जिसके कारण मुझे एक अलग से angel tank मुझे setup करना होता है ठीक है little bit hardy होता है ठीक है और इसे हम लोग दिन में दो बार fit कर सकते हैं इसे इसका tank हम लोग at least minimum 7 to 10 days में हम लोग एक बार इसका 20% to 20% to 30% water को है change करते हैं from the top it means we have to we have to require one suck pipe okay तो जो भी dust है उसे नीचे से 30% water निकालके और नया tap water इसमें जो कि already siphon किया वह water है उसे हम लोग इसमें add कर देंगे तो यह था इसका maintenance का process अब यह food खाते क्या है तो यह actually already इसका maintenance बहुत light होने कारण मैं इससे यह food लाता हूँ यह optimum का normal food है ठीक है यह light है और इससे इसके a lava for the for the health purpose okay for the health purpose I will give tetrabit also in week में मैं 2-3 दीन मैं tetrabit देता हूँ तो यह था total about the fish about the angel fishes how we can keep angel fish हम इसे कैसे रख सकते हैं और यह काफी मतलब इतना exotic fish नहीं है यह यह आपको normal herrick shop में very easily मिल जाएगा और generally मुझे fishes from baby पसंद है तो जब भी मैं fish keep करता है I will just buy a small baby तो जब मैं इन fishes को buy किया था I will just purchase 50 rupees each तो 200 रुपय का यह मेरा total fish था और उस समय इस fishes के size minimum 1.5 inch से 2 inch थे और अभी इसका size more than 3.5 to 4 inch है ठीक है ठीक है तो यह था और मेरे angel fish का setup के बारे में जो कि मैंने आज ही setup किया है तो सोचा इसके बारे में थोड़ा आप लोग को update कर दूं कैसे हम लोग angel fish tank setup करते हैं तो thank you everyone थोड़ा like कीजिए subscribe कीजिए comment कीजिए आप लोग और क्या जानना चाते हैं fishes के बारे में किस तर okay just comment out and i will reply as soon as possible thank you everyone thank you for support bye bye